अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब पहली दफा virat kohli का naseem shah से सामना हुआ तो कैसे naseem shah ने virat kohli के होश ठिकाने लगा दिए। दोस्तों, naseem shah और virat kohli के दरमियान होने वाला मुकाबला बहुत ही दिलचस्प था, इसलिए वीडियो को मिस मत करना।
सब्सक्राइब करें urdu facts hd channel को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, virat kohli जो कि भारत के सबसे खतरनाक बल्लेबाज माने जाते हैं, अगर इनका दिन हो तो ये गेंदबाजों की ऐसी धुलाई करते हैं कि उन्हें मुंह छुपाने का मौका ही नहीं मिलता। virat kohli को दी रन मशीन भी कहा जाता है, जबकि दूसरी तरफ naseem shah जो कि पाकिस्तान के इस वक्त सबसे कम उम्र पेसर हैं, उनका लीग Cricket का रिकॉर्ड बहुत ही बेहतरीन है। पहली दफा naseem shah और virat kohli 2022 Asia cup में आमने सामने हुए। भारत के खिलाफ इस मैच में वो अपने टी ट्वेंटी डेब्यू पर थे। इस बेहतरीन पिच पर पाकिस्तान ने लो स्कोर किया, जबकि ड्यू फैक्टर होने की वजह से पाकिस्तानी टीम पहले से ही हार मान चुकी थी। इस बेजान से मैच में अगर किसी ने जान डाली तो वो naseem shah थे। इन्होंने आते ही ऐसी बॉलिंग की कि तबाही मचा दी। पहले तो इन्होंने केएल राहुल को बोल्ड किया, जब virat kohli मैदान में उतरे तो उनका भी एज निकाला, मगर kohli की किस्मत अच्छी थी कि फखर जमान के हाथों कैच ड्रॉप हुए। इस मैच में virat kohli उनके सामने बेबस नजर आए और यहां तक कि उन्होंने मुस्कुराते हुए ऐसी जबरदस्त बॉलिंग पर naseem shah को दाद भी दी। इन्होंने naseem shah की कुल 8 गेंदों का सामना किया और हर बॉल पर ही दूसरे एंड पर भागने की कोशिश की। इसी मैच में naseem shah ने टी ट्वेंटी के नंबर 1 बैट्समैन सूर्या कुमार यादव को भी क्लीन बोल्ड करके उनका रैंक डाउन किया और इस मैच के बाद वो नंबर 2 पोजीशन पर गिर गए। जबकि बात करें virat kohli की तो इस मैच के बाद उन्होंने naseem shah को आने वाले वक्त का बेहतरीन बॉलर करार दिया। तो दोस्तों, ये था naseem shah और virat kohli में होने वाला सबसे पहला मुकाबला। आपको ये मुकाबला कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इस वीडियो को लाइक कर देना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि naseem shah के फैंस जिनको आप जानते हैं उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फ्रेश वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।